Hello and welcome to my kitchen. तो आज ना कुछ सर्दी की डिश बना लेते हैं। मेथी बहुत आ रही है सर्दी में, तो हम बना रहे हैं methi matar malai, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। आपको बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि हम रेस्टोरेंट पे खा रहे हैं या घर पे बना रहे हैं। देखिए कितनी मज़ेदार क्रीमी वाली बनाई है और बिल्कुल घर के ही इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसको चाहे आप चावल के साथ, नान के साथ या पराठे के साथ, चपाती के साथ खाइए। इधर मैंने मेथी हल्की सी बॉईल कर ली और मटर भी हल्के से बॉईल कर लिए हैं। तो एक कटोरी मैंने मेथी ली है, एक कटोरी मटर लिए हैं। तो ये देखिए ऑयल लिया, इसमें मैं थोड़ी सी देखिए मैंने जीरा लिया हुआ है, लाल मिर्च सूखी और तेज पत्ता, दो लौंग, एक इलायची और थोड़े से काजू लिए हुए हैं। सब चीज़ों को हम रोस्ट कर लेंगे थोड़े से तेल में। ये देखिए भून लेंगे अच्छे से। उधर ना मैंने मेथी और मटर को ऑलरेडी बॉईल कर लिया है ताकि इजीली बन जाए वो, और छान के मैंने रख लिया है। तो ये देखिए ये भुन रहे हैं, बड़ी अच्छी सी खुशबू आ रही है। यकीन मानिए बच्चों को भी इतनी पसंद आती है, क्योंकि इसमें से एक तो बिल्कुल होटल जैसा टेस्ट आता है और ऊपर से ना बहुत ही स्वीट सी होती है। और थोड़ी सी दालचीनी डाल रही हूँ अच्छे से फ्लेवर के लिए। भून लेंगे। और मैंने तीन छोटे-छोटे कटे हुए टमाटर डाल दिए, बहुत ज़्यादा नहीं बना रही हूँ मैं। तो इसको अच्छे से टमाटर को पकने देंगे, हल्का सा पानी ऐड करके ढक के रख दीजिए। टमाटर थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें। थोड़ा सा नमक डालने से ये क्या है कि टमाटर जल्दी कुक हो जाएगा। तो इसको अच्छे से चलाते जाएंगे। तो ये देखिए मैंने सिम पे करके ढक दिया है। ढकने के बाद जब ये निकाल लेंगे ना, तो ये देखिए मटर मैं दिखा रही हूँ, एक कटोरी मैंने मटर बॉईल करे हैं और मेथी भी मैंने बॉईल करके रखी है। ये लगभग डेढ़ कप मेथी का था जो इतना सा रह गया है, डेढ़ कटोरी मेथी की थी। ज़्यादा नहीं अच्छा, जो अगर तेज़ पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो हमारे यहाँ कोई ज़्यादा नहीं तेज़ खाता है। तो काट लेनी है पहले मेथी बारीक बारीक, उसको वॉश कर लेना है और डाल लेना है। तो इधर ये हमारा जो मसाला है ये भी कुक हो गया है, गरम है। इसको ठंडा करके पीस लीजिए, क्योंकि बहुत ध्यान से मिक्सी में डाल के कई बार उछल जाता है सारा सामान अगर गरम गरम पीस लेते हैं। तो इसको ठंडा होने की वेट करेंगे और अच्छे से इसको हम पीस लेंगे। जग में, मिक्सर जार में डाल लिया है। हल्का सा एक ग्रीस करने जितना ऑयल लिया है मैंने। और ये सारा देखिए बैटर बन गया है मेरा, तैयार हो गया है। इसको निकाल लूँगी मैं।
इसमें भूनने के लिए। वैसे तो ये देखिए हमने सारी चीज़ें ये पकाई ही हुई हैं, अच्छे से पीस लिया, बिल्कुल बारीक पीस लिया है। तो अच्छे से ये पीस लेंगे और देखिए अच्छे से इसको चलाते जाएंगे। अभी से आप देख सकते हो कि कलर कितना सुंदर सा आ रहा है। थोड़ी सी मलाई, क्योंकि मेथी मटर मलाई है तो definitely malai is the main ingredient. मलाई लिया मैंने तीन से चार चम्मच मलाई के ऐड करे हैं। थोड़ी सी लाल मिर्ची, देगी मिर्च डाल रहे हैं कलर के लिए। आप चाहो तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हो लाल मिर्ची को। चीनी के दो से तीन चम्मच चीनी के डाल रही हूँ। स्वीटनेस होती है, आपको ध्यान होगा शाही पनीर जैसी ग्रेवी बना रहे हैं हम, बिल्कुल वैसा ही है ये भी, ग्रेवी सेम बनती है। तो ये देखिए आप जितना मीठा पसंद करते हैं आप डाल सकते हैं। यहाँ मैंने तीन से साढ़े तीन चम्मच मीठे के डाल दिए चीनी के। तो अच्छे से इसको भून लेंगे। ये देखिए कलर चीनी डालने से और भी अच्छा आ गया। थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि ग्रेवी गाढ़ी होती जाती है। मटर डाले, बच्चे भी देखिए अगर आप पढ़ने वाले बच्चे भी हैं, वो गिर गई मेरी कटोरी। तो ये मेथी और मटर मैंने डाल के अच्छे से चला लूँगी। तो अगर आप बहुत मन कर रहा है ना कुछ होटल का खाने का, मौसम है ठंडा, तो हेल्दी भी है, न्यूट्रिशियस भी है, घर पे भी बना हुआ है, तो ज़रूर खा के देखिए। तो घर के बने इंग्रेडिएंट्स की बात ही कुछ और और होती है। तो ये देखिए कुक हो रहा है सिम पे, ये थोड़ी देर कुक कर लेंगे इसको। कलर देखिए कितना प्यारा आ रहा है। तो बस सर्व करने की बारी, कटोरी में मज़े से डाल रही हूँ मैं। बाय that time अगर आपने मेरे चैनल को नहीं करा है सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़, लाइक कर दीजिए। और अगर सब्सक्राइब करने के time please hit the bell icon so that आप मेरी नोटिफिकेशंस पा सकें। तो ये देखिए गर्मा गर्म सी हो रही है सब्जी सर्व। तो ये देखिए ऊपर से हम खूब सारा डाल देंगे धनिया। तो ये देखिए तैयार है। ये देखिए धनिया डाल रहे हैं मज़े से, बहुत टेस्ट एनहांस कर देता है धनिया। तो ये सर्व कीजिए गर्मा गर्म। Thank you so much for watching, stay blessed.